मैंने स्पष्ट किया था कि सोलार और विंड एनर्जी का लाभ तभी मिल पाएगा अगर ये सस्ती होगी और सुलभ होगी। और इसके लिए मैंने सोलार रिसोर्स रिच कंट्रीज का एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाने का भी प्रस्ताव सामने रखा था। मुझे प्रसन्नता है कि हमें बहुत ही कम समय में इन योजनाओं को आगे बढ़ाने में अभूतपूर्व सफलता मिली है। साथियों, आज इंटरनेशनल सोलर अलायंस
सोनिया गांधी जी, गुलाम नबी आजाद जी।
दुनिया के लिए उम्मीद की एक बड़ी किरण बनकर सामने आया है। तीन वर्षों के भीतर ये संगठन एक treaty based inter governmental organisation बन चुका है। सवा सौ करोड़ भारतीयों को इस बात की भी खुशी है कि आयसा का हेडक्वार्टर भारत में ही है। ये आयसा के प्रति अपनत्व को और बढ़ाता है। मुझे लगता है जब भी भविष्य में इक्कीसवीं सदी में स्थापित मानव कल्याण के बड़े संगठनों की चर्चा होगी तो आयसा का नाम उसमें सबसे ऊपर होगा। आयसा के तौर पर हम सभी ने क्लाइमेट जस्टिस को सुनिश्चित करने की दिशा में एक बहुत बड़ा मंच तैयार किया है। आने वाली पीढ़ियों को मानवता से जुड़ा बहुत बड़ा उपहार हम सबने मिलकर के दिया। साथियों, मेरा हमेशा से ये मानना रहा है कि दुनिया की ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो भूमिका आज ओपेक निभा रहा है, वही भूमिका आने वाले समय में इंटरनेशनल सोलर अलायंस आयसा की होने वाली है।
जो लोग आज तेल के कुएं का है, वही रोल भविष्य में सूर्य की किरणों का होने वाला है। आज आयसा का ये इनिशिएटिव जहां पहुंचा है, इसमें सक्रिय सहयोग के लिए मैं यूनाइटेड नेशंस का विशेष तौर पर आभार व्यक्त करता हूं। पेरिस में हुए आयसा के लॉन्च कार्यक्रम में तब के महासचिव एक्सलेंसी बान की मून जी का मौजूद रहना और आज के कार्यक्रम में एक्सलेंसी एंटोनियो गुटेरेस का शामिल होना इस बात को दिखाता है कि संयुक्त राष्ट्र इस मंच को कितना महत्व देता है। मैं इस मौके पर फ्रांस के राष्ट्रपति का, फ्रांस की सरकार का भी उनके सहयोग और समर्थन के लिए हृदयपूर्वक आभार व्यक्त करता हूं। साथियों, आयसा की इस पहली असेंबली में चालीस देशों के प्रतिनिधि मौजूद हैं, लेकिन अब हमें उस दिशा की तरफ आगे बढ़ना है जब सौर ऊर्जा के ये विकल्प सिर्फ कैंसर और कैप्रिकॉर्न के इर्द गिर्द बसे करीब सवा सौ देशों तक सीमित न रहे, बल्कि पूरी दुनिया को इसका लाभ मिले। Universal cooperation on solar energy की भावना के तहत भारत आयसा की असेंबली में यू एन के सभी सदस्य देशों को मेंबरशिप का प्रस्ताव रखने वाला है। साथियों, Bharat Indian Ocean Rims Association का अहम सदस्य होने के नाते इस संगठन को बहुत महत्व देता है। हमारी ऊर्जा संबंधी चुनौतियां एक जैसी हैं, इसलिए अपनी एनर्जी सिक्योरिटी को देखते हुए रिन्यूएबल एनर्जी पर हमें मिलकर बल देना है।
मैं पहले भी सागर यानी security and growth for all in the region की भावना को सामने रख चुका हूं। मुझे विश्वास है कि इस बैठक से सहयोग के नए द्वार खुलेंगे। साथियों, रिन्यूएबल एनर्जी के बढ़ते उपयोग का भारत में असर दिखने लगा है। पेरिस जलवायु समझौते के लक्ष्यों को पूरा करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी की डिप्लॉयमेंट के एक्शन प्लान पर काम हम शुरू कर चुके हैं। हमने तय किया है कि साल ट्वेंटी थर्टी तक हमारी चालीस प्रतिशत बिजली की क्षमता नॉन फॉसिल फ्यूल बेस्ड संसाधन से पैदा हो। इसी लक्ष्य के तहत बीते चार वर्षों में भारत ने रिन्यूएबल एनर्जी की अपनी क्षमता को बहत्तर गीगावाट यानी दो गुना किया है। इसमें भी सोलर एनर्जी की कैपेसिटी में नौ गुना की बढ़ोतरी हुई है। आज जितनी बिजली का उत्पादन हम करते हैं उसका बीस परसेंट हिस्सा नॉन हाइड्रो रिन्यूएबल का है। इतना ही नहीं, करीब करीब पचास गीगावाट की क्षमता बहुत जल्द इसमें और जुड़ने वाली है। ये साफ संकेत है कि वर्ष ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक एक सौ पचहत्तर गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी उत्पादन का लक्ष्य जो हम लोगों ने रखा है, उस रास्ते पर हम सफलता के साथ आगे बढ़ रहे हैं और उसको हम करके रहेंगे। साथियों, आज भारत पॉवर्टी टू पावर के नए आत्मविश्वास के साथ विकास की गति को तेज कर रहा है।
इस नए आत्मविश्वास को शक्ति देने के लिए भी हमने उसको चुना है जो हजारों वर्षों से हमारी शक्ति का स्रोत रहा है, ऊर्जा का भंडार रहा है। ये भंडार है सूर्य का, जिसको हम भारत के लोग सूर्य देव के रूप में भी पूजा करते रहते हैं। साथियों, सूर्य हमारे लिए प्रकाश के देवता है, ऊर्जा के देवता है। हमारे यहां मान्यता है कि सूर्य संपूर्ण सृष्टि के गतिदाता है। ओम सूर्याय नमः के मंत्र से और सूर्य की पहली किरण को अर्घ देने से दिन की शुरुआत की हमारे यहां समाज जीवन में सहज परंपरा है। वेद से लेकर के योग तक सूर्य हमारे चिंतन, हमारी उपासना, हमारी आंतरिक ऊर्जा का स्रोत रहा है। अब इस आंतरिक ऊर्जा को आधुनिक विज्ञान की शक्ति के साथ हम बाहरी ऊर्जा के समाधान में बदलने के लिए कटिबद्ध है, प्रतिबद्ध है। साथियों, सोलर पावर के क्षेत्र में भारत बहुत तेज गति से काम कर रहा है। बीते चार वर्षों के दौरान सोलर पावर बहुत सस्ती हुई है, जिसने अनेक गरीबों को बिजली से जोड़ने का हमारा लक्ष्य तेजी से संभव हो पाया है। घर घर रोशनी पहुंचाने के हमारे लक्ष्य में पैनल टू पावर और मेक इन इंडिया बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव है। मुझे खुशी है कि पिछले चार वर्षों में रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में भारत दुनिया का सबसे पसंदीदा डेस्टिनेशन बनकर आज उभरा है। करीब बयालीस अरब बयालीस अरब डॉलर का निवेश इस दौरान हुआ है। साथियों, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में आ रहे ये बदलाव सिर्फ विदेशी निवेश ही नहीं, बल्कि हमारे अपने उद्यमियों के लिए भी एक अभूतपूर्व अवसर है। हमारी कोशिश है कि देश में ही सोलार पैनल मैन्युफैक्चरिंग का एक मजबूत इकोसिस्टम बने।
रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में निवेश का ये सबसे उपयुक्त समय है। आने वाले चार वर्षों में इस सेक्टर में करीब सत्तर से अस्सी अरब डॉलर के बिजनेस की संभावनाएं मैं देख रहा हूं। साथियों, पावर जनरेशन के साथ साथ पावर स्टोरेज भी बहुत महत्वपूर्ण है और इसके लिए जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने के लिए नेशनल एनर्जी स्टोरेज मिशन पर काम किया जा रहा है। इस मिशन के तहत सरकार demand creation, indigenous manufacturing, innovation और एनर्जी स्टोरेज की क्षमता बढ़ाने के लिए जरूरी पॉलिसी सपोर्ट पर बल दे रही है। कुसुम यानी किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान के माध्यम से गांव में, खेत में ही सोलार पैनल लगाने और उन्हें ग्रिड से जोड़ने की व्यवस्था की जा रही है। आने वाले चार वर्षों में देश भर में करीब अट्ठाईस लाख सोलर पंप लगाए जाने हैं। इससे करीब दस गीगावाट की क्षमता विकसित करने का लक्ष्य रखा गया है। साथियों, सोलार और विंड पावर के साथ साथ हम बी थ्री यानी बायोमास, बायोफ्यूल, बायो एनर्जी पर भी तेजी से काम कर रहे हैं। भारत में ट्रांसपोर्ट सिस्टम को क्लीन फ्यूल बेस्ड बनाने की तरफ गंभीर प्रयास किए जा रहे हैं। बायोवेस्ट से बायोफ्यूल बनाकर हम इस चुनौती को अवसर में बदल रहे हैं। हमने गोबर धन एक बहुत बड़ी योजना इसके लिए प्रस्तुत की है। वेस्ट टू एनर्जी को लेकर गांव-गांव, शहर-शहर में अनेक नवीन प्रयोग हो रहे हैं। साथियों, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए रिन्यूएबल एनर्जी पर तो काम हो ही रहा है, बिजली की बचत हो, ये भी हमारी प्राथमिकताओं में से है। उजाला स्कीम के तहत देश के घरों, गलियों और सड़कों को एल ई डी बल्ब से रोशन करने का सबसे बड़ा अभियान आज भारत के हर कोने में चल रहा है। इसके तहत अब तक करीब इकतीस करोड़ एल ई डी बल्ब बांटे गए हैं।
ये इकतीस करोड़ एल ई डी बल्ब बहुत बड़ा आंकड़ा होता है, जिससे हर वर्ष करीब चालीस हजार मिलियन किलोवाट आवर बिजली की बचत हो रही है। कोई कल्पना कर सकता है कितना बड़ा है? इतना ही नहीं, इससे देशवासियों बिजली के बिल में हर वर्ष करीब करीब सोलह हजार करोड़ रुपयों की बचत हुई है और बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड के जनरेशन को हमने रोका है। और फिर मैं कहना चाहूंगा, ये तो अभी शुरुआत ही है। आने वाला समय और अनेक अवसरों से भरा हुआ है। आने वाली पीढ़ियों के लिए हमें क्लाइमेट जस्टिस से जुड़े हर अवसर की संभावनाओं को तलाशना है और सफलता प्राप्त करके ही रहना है। मुझे विश्वास है कि आने वाले तीन दिनों में इन अवसरों पर विस्तार से आप सभी महानुभाव चर्चा करेंगे और रिन्यूएबल फ्यूचर को और प्रकाशित प्रसारित करने में योगदान देंगे। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपका हर सुझाव, हर इनोवेटिव आइडिया हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा और इसलिए आप खुल करके ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट हो, टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन हो, नए नए दुनिया के देशों में छोटे छोटे लोगों ने प्रयोग किए हो, इन सारी बातों को हम एक बार सामने लाए और मुझे विश्वास है कि हम इस मिशन को पूरा कर सकते हैं। और हम दुनिया के सामने आर्थिक जगत की दुनिया में ग्लोबलाइजेशन की चर्चा हुई, टेक्नोलॉजी ने दुनिया को बहुत निकट ला दिया। हम भी एक ड्रीम लेकर के चले कि एक दुनिया, एक सूरज, एक grid, one world, one sun, one grid.
अगर इस मिशन को पार करेंगे, आप कल्पना कर सकते हैं कि जहां सूर्योदय होता है वहां से चालू करें तो सूर्यास्त तक ये ग्रिड बनी रहे तो चौबीसों घंटे सूरज से बिजली निकल सकती। आज तो हमारे देश में जितने घंटे सूरज है उसी की हम सोचते हैं, लेकिन world one, one sun, one grid, इस सपने को लेकर के हम चलेंगे तो कभी भी कहीं पर भी जब तक सूरज ढलता नहीं है बिजली पाना असंभव नहीं होगा। और सूरज कहीं न कहीं तो होता ही है, कभी ढलता नहीं है, तो फिर बिजली का प्रवाह क्यों बंद होगा? एक नए तरीके से, नए सिरे से सोचने की आवश्यकता है। और मुझे विश्वास है कि आयशा के इस महत्वपूर्ण कार्यक्रम के अवसर पर हम जरूर इन नए विश्वास के साथ, नए विचारों के साथ, नई ऊर्जा के साथ, नए संकल्प के साथ एक नए विश्व के निर्माण में अपनी एक अहम भूमिका निभाने के लिए आगे बढ़ेंगे। एक बार फिर भारत आने के लिए, यहां आकर के इस महत्वपूर्ण अवसर पर शरीक होने के लिए मैं दुनिया के उज्जवल भविष्य में अपनी सहभागिता के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
We thank the Honorable Prime Minister, and I now request Shri R K Singh, Honorable Minister of State, Independent Charge for Power and Renewable Energy, to propose a formal vote of thanks.
Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi ji.